दोस्तों, घर और किचन का काम करने में हमें बहुत सारी मुश्किलें तो आती ही आती हैं, लेकिन थोड़ा सा दिमाग अगर लगाया जाए तो यही काम हम बहुत आसानी से और बहुत ही कम टाइम में कर सकते हैं। साथ ही अपने लिए टाइम भी हम निकाल पाएंगे। हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रतिभा और स्वागत करती हूं एक बार फिर से आपका अपने चैनल vardanpakwan में। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, प्लास्टिक की बोतल हम सभी के घर पे होती है, हम सब लोग यूज़ करते हैं, लेकिन हम फेंक देते हैं इसे कबाड़ा समझ के, लेकिन कबाड़ा नहीं है, इसका बहुत बढ़िया सा मैं जुगाड़ बताऊंगी जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका जो तली वाला पार्ट है ना दोस्तों, उसको निकाल कर अलग कर देंगे और इसका जो रैपर है ना, इसको भी हम हटा देते हैं। ठीक है, तो मैं काट लेती हूँ, इसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए दोस्तों, मैंने इसको कट कर लिया है और कट करने के बाद ये देखिए, इसका जो चौड़ा वाला पार्ट है ना, इसको भी हम कट कर देंगे। ठीक है, मतलब जो बोतल में नीचे से आपने देखा होगा थोड़ा सा चौड़ी होती है, उसको भी हमें कट कर देना है। ठीक है, तो इस तरह से देखिए मैंने उसको भी निकाल दिया है। अब देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक निशान लगाएंगे। तो देखिए आप ध्यान से मैं किस तरह से कर रही हूँ, बिल्कुल यू जैसा होता है ना, यू शेप में हमें यहाँ पर इसको कट कर देना है। ये देखिए, ठीक है, पहले अच्छे से निशान लगा लीजिएगा, डायरेक्ट आपको इसको कट नहीं करना है। ठीक है, ये देखिए इस तरह से छोटे छोटे जुगाड़ हैं दोस्तों, अगर आप यूज़ करोगे ना तो आप बोलोगे कि हाँ मैम, बहुत ही अच्छा सा ट्रिक आपने बताया। तो इसको मैंने कट कर दिया है। अब ये देखिए, इसकी जो कोरे होती है ना, ये बहुत ही ज़्यादा तेज़ होती हैं, तो इनको भी हमें थोड़ा सा यहाँ से कट कर देना है। ठीक है, जिससे ये थोड़ा सा गुलाई में आ जाए। तो दोनों साइड से ही आपको ये काम कर लेना है। ठीक है, जिससे ये आपको चुभेंगे नहीं जब आप इसे यूज़ करोगे। अब आप सोच रहे होंगे कि ये क्या बन के तैयार हुआ है, कैसे हमें इसे यूज़ करना है, चलिए दिखाती हूँ। दोस्तों, जब हम मार्केट जाते हैं तो मार्केट से कुछ इस तरह का चम्मच लेके आते हैं आटा उठाने के लिए। खासकर बरसात के दिनों में हम बार-बार आटे में अगर हाथ डालते हैं तो उसमें कीड़े पड़ जाते हैं, लेकिन आप बहुत आसानी से इसका यूज़ करके अपना आटा, चावल, दाल कुछ भी निकाल सकते हो। ये देखिए है ना, बिल्कुल सेम उसी तरह से बन गया। और इसमें देखिए हमारा क्या पैसा खर्च हुआ है, एक भी पैसा हमारा खर्च नहीं हुआ है। फ्री का जुगाड़ है दोस्तों, इसको बनाकर आप ज़रूर से रख लीजिएगा। मैं तो कहती हूँ आज ही बनाइए, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इसी तरह से दोस्तों आप चावल भी निकाल सकते हो। तो चलिए चावल भी निकाल कर मैं आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, ठीक है, बहुत ही आसानी से हमारे चावल भी आ जाते हैं। और किसी छोटे कंटेनर में आपको करना हो ना तो पीछे से ढक्कन खोल दीजिएगा, तो सारे के सारे चावल जो बोतल का मुंह होता है ना, उसमें से किसी छोटे, अ, कंटेनर में भी ट्रांसफ़र हो जाएंगे। ये देखिए, इस बोतल का ढक्कन वैसे आपको बंद करके ही रखना है, लेकिन अगर आप किसी चीज़ में इसको ट्रांसफ़र करो ना तो इस तरह से आप इसको यूज़ कर लीजिएगा। जैसे होते हैं ना छोटे मुंह के कोई भी कंटेनर वगैरह होते हैं, ज़्यादातर हम क्या करते हैं उसमें कोन वगैरह का इस्तेमाल करते हैं उसके अंदर सामान भरने के लिए। तो देखिए कितने ईजिली आप इससे इस तरह से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो है ना दोस्तों, बहुत ही बढ़िया सा जुगाड़। I hope दोस्तों ये वाला ट्रिक भी आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा हो, और अगर पसंद आया हो तो दोस्तों कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें।
दोस्तों, कई बार हमारे घर में क्या होता है ना, पुराने पिलो कवर होते हैं और हम उन्हें बेकार समझकर फेंक देते हैं। तो कभी भी इन्हें बेकार समझ के मत फेंकिए, क्योंकि बहुत तरह से हम इन्हें यूज़ कर सकते हैं, जिसमें से एक आइडिया मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो आपको काफ़ी पसंद आने वाला है। अब इस तरह से करने के बाद आपको एक हैंगर लेना है और हैंगर को अपने पिलो में इस तरह से आपको क्या करना है दोस्तों, फंसा देना है। ये देखिए, ये हमारा बहुत ही बढ़िया से एक जुगाड़ बन के तैयार हो गया है, जिसमें हमारा एक भी पैसा खर्च नहीं हुआ है। तो कैसे इसको यूज़ करना है, चलिए दिखाती हूँ। दोस्तों, इसे अपने आप बाथरूम में टांग लीजिए, आप इसे अपने बेडरूम में टांग सकते हैं, कहीं भी आप इसको टांग लीजिए और बहुत तरह से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप इसके अंदर गंदे कपड़े भी रख सकते हैं, जो भी हमारे धुलने के लिए कपड़े हो ना, इस तरह से आप रख सकते हैं। या छोटे बच्चों के कपड़े होते हैं जो बहुत सारे होते हैं, छोटे छोटे कपड़े होते हैं, खो जाते हैं, उन्हें आप रख सकते हैं। या फिर बच्चों के छोटे छोटे खिलौने होते हैं ना, गुम जाते हैं, तो वो रख लीजिए, है ना। अच्छा सा जुगाड़ है, तो इसको बनाकर ज़रूर देखिएगा, ठीक है। पुराने पिलो कवर का भी यूज़ हो जाएगा और हमारा काम भी आसान हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अगले ट्रिक की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों, कई बार हमारे किचन में आपने देखा होगा शाम के टाइम जब हम सब कुछ खाना पीना कर लेते हैं, रात में आपने देखा होगा चूहे, छोटे छोटे कॉकरोच घूमते रहते हैं। तो अगर आप भी छोटे छोटे जो कीड़े हैं उनसे, कॉकरोच से, छिपकली से बहुत ही परेशान हैं, तो एक छोटा सा काम कर लीजिएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पर लेना है प्याज। प्याज लेने के बाद इस तरह से दोस्तों हम क्या करेंगे, इसको कट कर लेंगे छोटे छोटे टुकड़ों में, ठीक है। जैसे आपको मन करे उस तरह से आप कट कर लीजिए। और आपको क्या करना है, ये जो प्याज है ना दोस्तों, अपनी किचन में जगह जगह जहाँ भी आपको लगे कि बहुत ही ज़्यादा छिपकली मंडराती रहती हैं या फिर छोटे छोटे जो कॉकरोच है वो आते हैं ना, आपको इसको रख देना है। दोस्तों, ये जो प्याज है ना, इसकी गंध बहुत ज़्यादा तेज़ होती है, जो छिपकलियों के लिए तो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती है। तो इसीलिए इस काम को आप ज़रूर से करिएगा और आप देखेंगे आपके किचन में जो भी छिपकली है ना, फ़ौरन भाग जाएगी। छोटे छोटे जो कीड़े हैं वो भी नहीं आएंगे और ना ही कॉकरोच वगैरह आने वाले हैं। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। सुई में धागा डालना किसी महाभारत के युद्ध से कम नहीं होता, खासकर उन लोगों के लिए जिनकी आंखें बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर होती हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा ट्रिक लेके आई हूँ जिससे आपकी ये समस्या ना हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। आपको दोस्तों क्या करना है, यहाँ पर झाड़ू ले लेना है, ये देखिए, और झाड़ू का एक बाल आपको तोड़ लेना है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया सा जुगाड़ है, करके देखिएगा। अब दोस्तों ये जो बाल है ना, इसको आपको देखिए कुछ इस तरह से मोड़ देना है। ये देखिए जैसे मैंने मोड़ा है ना, बिल्कुल यू शेप में इसको मोड़ के आपको तैयार कर देना है। ये देखिए नीचे से दोस्तों इस तरह से, ठीक है। तो आप अच्छे से समझ ही गए होंगे और आपने अच्छे से देख ही लिया होगा। चलिए फिर मैं बताती हूँ कि किस तरह से आपको इसको यूज़ करना है। अब दोस्तों हमारे घर पे पुराने चाकू तो होते ही हैं, सभी के घर पे होते हैं, जिनकी धार खराब हो जाती है और जिन्हें हम फेंक ही देते हैं। तो इन्हें फेंकिए मत, आप इस तरह से उन्हें यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए मैंने क्या किया है, एक टेप लिया है और टेप को इस तरह से ये जो हमारा चाकू है ना, इस पे चिपका दिया है। ये अच्छे से यहाँ पर सेट हो जाता है, आप देख ही सकते हैं, ठीक है। कोई सा भी टेप आप यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ पर ली है सुई, और मैंने जो सुई ली है दोस्तों आप देख सकते हैं छोटी वाली सुई है, जो तुरपाई हम करते हैं ना वही सुई ली है। अब देखिए इस तरह से आपको क्या करना है, इसको इसके अंदर डाल देना है।
इस तरह से डालने के बाद आप क्या कीजिए, रील ले लीजिए और जो भी धागा आपको डालना है इस तरह से देखिए इसके अंदर डाल देना है, यानी जो गैप रहता है ना उसमें डाल देना है। और देखिए मैं आपके सामने ही कर रही हूँ, इस तरह से इसको आपको पकड़ कर खींचना है। जब आप इस तरह से इसको खींचोगे तो धागा अपने आप खींचता चला आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी आसानी से धागा यहाँ पर हमारा पड़ गया है। तो इस तरह से जो हमारे पुराने चाकू हैं उनका भी यूज़ हो जाता है। आप इसकी जगह पे कई सारी चीज़ें ले सकते हैं, जैसे कि सिक्का वगैरह ले सकते हैं, उसमें भी आप इसको बना सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से पुराने चाकू का भी यूज़ हो जाएगा और हमारा धागा डालने का यहाँ मशीन भी बनके तैयार हो जाएगा। I hope दोस्तों ये वाला ट्रिक आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। दोस्तों कई बार हमारे घर में जो दूध का पतीला होता है, आपने देखा होगा वो खाली हो जाता है, उसमें मलाई लगी रह जाती है, दूध भी उसके अंदर रह जाता है। और ज़्यादातर हम क्या करते हैं, ऐसे ही इसको सिंक में डाल देते हैं और साफ़ करके फेंक देते हैं। तो दोस्तों इस तरह से जो दूध का पतीला है ना, उसको साफ़ करने से पहले आप यूज़ कर लिया कीजिए। किस तरह से यूज़ करना है दोस्तों, आप क्या कीजिए, इसके अंदर डाल दीजिए आटा। जितना भी आटा आपके घर में खाया जाता हो उस हिसाब से डाल दीजिए। और आपको क्या करना है, इसमें ना थोड़ा सा पानी डालकर और बढ़िया से इसका एक आटा गूंद के तैयार कर लेना है। आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों करना है, क्योंकि देखिए दोस्तों इसके अंदर है दूध, और दूध आपको पता है बहुत ही अच्छा रहता है रोटियों के लिए। आपने सुना भी होगा, अगर हम रोटी बनाते वक्त थोड़ा सा अगर दूध का इस्तेमाल कर लेते हैं तो हमारी रोटियां बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती हैं। तो बस हम इस पतीले का यूज़ करने वाले हैं इन रोटियों को सॉफ्ट बनाने के लिए। इससे हमारा जो पतीला है वो भी अच्छे से साफ़ हो जाता है, साथ ही रोटियां बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनती है। कभी ट्राई करके देखिएगा। अब देखिए मैं क्या कर रही हूँ, इसको अच्छे से गूंद ले रही हूँ। तो दोस्तों जब तक मैं आटा गूंद रही हूँ तब तक जल्दी से जाइए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आप दुनिया के कौन से कोने से इस वीडियो को देख रहे हैं और शहर का नाम और अपना नाम ज़रूर से बताइएगा, जिससे मुझे भी पता चल सके कि दुनिया के किस कोने से मेरा वीडियो देखा जा रहा है। ये देखिए आटा मैंने गूंद लिया है और अब मैं जा रही हूँ इसकी रोटियाँ बनाने के लिए। तो ये देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर रोटियाँ बना ली हैं और आप देख सकते हैं कितनी सफ़ेद रोटियाँ बनी हैं और सच में ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनती हैं, काफ़ी टाइम तक ये सॉफ्ट बनी रहती हैं। तो इसको भी ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा, सच में बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है।
तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा और इस तरह की यूज़फुल वीडियो देखने के लिए vardanpakwan से जुड़ना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आज की इस वीडियो का यहीं पे एंड करते हैं, कल फिर से मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।